नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज बात करते हैं भारत की प्रमुख नदियों के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में भारत की नदियों की संपूर्ण जानकारी के साथ साथ कहाँ से निकली हैं और कहाँ पर जाकर समापन हुई हैं, सब कुछ जानकारी है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक निवेदन है कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मैं अगला नया वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों पहली नदी यहाँ पे लिए मैंने सिंधु नदी। सिंधु नदी के बारे में बात करते हैं दोस्तों। सिंधु नदी को इंडस नदी के नाम से भी कहा जाता है। एक पॉइंट दोस्तों यहाँ पर ये हो गया, सिंधु नदी को इंडस नदी के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद फिर दोस्तों आ रहा है, इस नदी का उद्गम तिब्बत स्थित मानसरोवर झील से हुआ है। और दोस्तों सिंधु नदी तिब्बत तिब्बत, भारत तथा पाकिस्तान तीन देश से होते हुए अरब सागर में मिल जाती है। सिंधु नदी की कुल लंबाई 2880 किलोमीटर है और यह भारत में नौ सौ बानवे किलोमीटर बहती है, यानी कि लंबी है। सिंधु नदी की प्रमुख सहायक नदियां हैं झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज। दोस्तों यह भारत की प्रमुख नदियां हैं और यह सिंधु नदी की सहायक नदियां हैं। दोस्तों दूसरी बात करते हैं, अगली नदी है झेलम नदी। झेलम नदी का उद्गम दोस्तों कश्मीर घाटी की शेषनाग झील के निकट बे, बेरनाग नामक स्थान से हुआ है। यह वुलर झील में मिलने के बाद पाकिस्तान में प्रवेश करती है तथा चिनाब नदी में मिल जाती है। दोस्तों झेलम नदी चिनाब नदी में मिल जाती है और झेलम नदी की कुल लंबाई 724 किलोमीटर है और भारत में इसकी लंबाई है 400 किलोमीटर। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगली नदी की बात करते हैं तो अगली नदी है ब्यास नदी। इस नदी का उद्गम हिमालय के रोहतांग दर्रे के समीप ब्यास कुंड से हुआ है। इसकी लंबाई है 470 किलोमीटर और यह पंजाब में सतलज नदी में मिल जाती है। दोस्तों यह ब्यास नदी सतलज की सहायक नदी है। आगे चलते हैं, अगली नदी है चिनाब नदी। दोस्तों चिनाब नदी हिमाचल प्रदेश के ला लाहौल के बारालाचा दर्रे से निकलती है। यह पीर पंजाल के समांतर बहते हुए शिकस्तवार के निकट पीर पंजाल में गहरा गर्ज बनाती है। दोस्तों यह भी जो ने दोस्तों यहाँ पर ये पॉइंट याद रखने लायक है, पीर पंजाल में गहरा गर गरज बनाती है। कौन सी नदी? चिनाब नदी। भारत में चिनाब नदी की लंबाई 1180 किलोमीटर है। यह पाकिस्तान में जाकर सतलुज नदी में मिल जाती है।
अगली नदी की बात करें, अगली नदी है रावी नदी। रावी नदी हिमाचल प्रदेश के रो, रोहतांग दर्रे से निकलती है एवं पाकिस्तान के मुल्तान के समीप चिनाब नदी में मिल जाती है। इस नदी की लंबाई है 720 किलोमीटर। चलते हैं दोस्तों आगे चलते हैं। अगली नदी है सतलज नदी। दोस्तों सतलज नदी का उद्गम तिब्बत स्तर मानसरोवर झील के निकट राक्षस ताल से हुआ है। यह नदी अपने उद्गम स्थान से 1500 किलोमीटर दूरी तय करती है, यानी कि इसकी लंबाई 1500 किलोमीटर है। और यह पाकिस्तान में चिनाब नदी में मिल जाती है। दोस्तों यह भारत से सतलज नदी की लंबाई भारत में, सॉरी दोस्तों भारत में सतलज नदी की लंबाई 1050 किलोमीटर है। दोस्तों इसमें प्रसिद्ध नागल भा नागल बांध सतलज नदी पर ही बना हुआ है। जो भी प्रसिद्ध बांध है भारत में ना नागल बांध, यह सतलज नदी पे ही बना है। अगली नदी है दोस्तों गंगा नदी। गंगा नदी का उद्गम उत्तराखंड के गोमुख हिमनद के निकट गंगोत्री ग्लेशियर से हुआ है। दोस्तों यह ग्लेशियर से हुआ है, इसका ये पॉइंट रहा। और अगला है दोस्तों, वास्तव में अलकनंदा तथा अलकनंदा तथा भागीरथी नदी के देवप्रयाग मिलने पर यह गंगा नदी कहलाती है। इलाहाबाद के निकट गंगा से यमुना मिलती है, थोड़ी इलाहाबाद के निकट गंगा नदी से यमुना नदी मिलती है, जिसे संगम या प्रयाग कहा जाता है। गंगा नदी दक्षिण पूर्व की ओर बहती है। गंगा नदी कहाँ से कहाँ बहती? दक्षिण पूर्व बहती है। और दोस्तों यह बांग्लादेश में प्रवेश करती है, इसे पद्मा कहा जाता है। दोस्तों बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जहाँ पर इसे पद्मा नदी कहा जाता है। और बांग्ला बांग्लादेश में समुद्र में मिलने से पहले यह ब्रह्मपुत्र नदी में भी मिलती है। जब ब्रह्मपुत्र नदी में मिलती है तो इसका नाम मेघना हो जाता है। दोस्तों गंगा नदी की कुल लंबाई 2525 किलोमीटर है तथा भारत में इसकी लंबाई 2510 किलोमीटर है, बाकी की 15 किलोमीटर बांग्लादेश में है। दोस्तों गंगा नदी पश्चिम बंगाल में विश्व प्रसिद्ध सुंदरबन का डेल्टा का निर्माण करती है। और गंगा नदी की प्रमुख सहायक नदियाँ, एक यमुना नदी, दूसरी है सोन नदी, तीसरी रामगंगा नदी, घाघर नदी, कोसी नदी, गंडक नदी और इत्यादि। दोस्तों यह प्रमुख नदियां हैं, गंगा नदी की हैं तो बहुत सारी सहायक नदियां, लेकिन ये नदियां प्रमुख हैं। चलते हैं अगली नदी की बात करते हैं। अगली नदी है यमुना नदी।
यमुना नदी की प्रमुख सहायक नदियों की बात कर सॉरी दोस्तों, यमुना नदी गंगा नदी की प्रमुख सहायक नदी है। यमुना नदी है जो गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है दोस्तों, यह इसलिए प्रमुख मानी जाती है। इस नदी का उद्गम उत्तराखंड के यमुनोत्री नामक ग्लेशियर से हुआ है, जो कि बंदरपूंछ पहाड़ी में स्थित है। यमुना नदी के किनारे दिल्ली, मथुरा तथा आगरा जैसे बड़े शहर बसे हुए हैं। कौन कौन दोस्त? दिल्ली भी यमुना नदी किनारे बसा है, मथुरा बसा है और आगरा, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रमुख हैं, ये यमुना नदी के किनारे बसे हुए हैं। यह लगभग 1375 किलोमीटर का सफ़र तय करके इलाहाबाद के निकट प्रयाग में गंगा नदी में मिल जाती है। दोस्तों यह इसकी लंबाई 1375 किलोमीटर है और यह गंगा नदी की सहायक नदी है, यानी कि प्रयाग में यह गंगा नदी में मिल जाती है। यमुना नदी की प्रमुख सहायक नदियों में टोस, चंबल, बेतवा, कैन तथा काली सिंध नदी हैं। दोस्तों यह प्रमुख नदी है यमुना नदी की सहायक नदियाँ, जो कि टोस, चंबल, बेतवा, कैन और काली सिंध हैं। और दोस्तों यमुना नदी को भारत की सबसे प्रदूषित नदी माना जाता है। जब यमुना नदी को भारत की सबसे अधिक प्रदूषित नदी माना जाता है। अगली नदी है दोस्तों चंबल नदी। चंबल नदी मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में स्थित महू के निकट जाना पाव पहाड़ी से निकलती है। यह नदी मध्य प्रदेश, राजस्थान होते हुए उत्तर प्रदेश के इटावा जिले में यमुना नदी में मिल जाती है। और चंबल नदी की लंबाई 950 किलोमीटर है। यह नदी बीहड़ों गड्ढों का निर्माण करती है, जो कि भिंड मुरैना में है। अगली नदी है दूसरी घाघरा नदी। इस नदी का उद्गम पावचाचुंग ग्लेशियर से हुआ है, जो तिब्बत के पठार में स्थित है। यह नेपाल के मध्य से बहती हुई यह नेपाल के मध्य से बहती हुई हिमालय तथा शिवलिंग श्रेणियों को पार करते समय यह राशि पानी नामक स्थान पर गहरी सक्रिय घाटी का निर्माण करती है। और घाघरा नदी बिहार में छपरा के पास गंगा नदी में मिल जाती है। इस नदी की कुल लंबाई 1200 किलोमीटर है। अगली नदी है दोस्तों गोमती नदी। गोमती नदी का उद्गम उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले से हुआ है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ इसी नदी के किनारे बसा हुआ है और यह गाजीपुर के निकट गंगा नदी में मिल जाती है। अगली नदी है दोस्तों गंडक नदी।
इस नदी का उद्गम नेपाल तिब्बत की सीमावर्ती पर्वत श्रृंखलाओं से हुआ है और नेपाल में इस नदी को शालिग्रामी तथा नारायणी के नाम से जाना जाता है। उत्तर प्रदेश तथा बिहार की सीमा में बहते हुए यह नदी पटना के पास गंगा नदी में मिल जाती है और गंडक नदी की लंबाई 425 किलोमीटर है। आगे बात करते हैं, अगली नदी है कोसी नदी। कोसी नदी का उद्गम सात धाराओं से हुआ है जो कि नेपाल, हिमालय तथा कंचनजंगा पर्वत से निकलती हैं। इन धाराओं में सबसे बड़ी धारा का नाम है अरुण, जो कि माउंट एवरेस्ट के पार से निकलती है और बिहार के मैदानी भागों में बहते हुए यह नदी भागल भागलपुर जिले में गंगा नदी में मिल जाती है और कोसी नदी की लंबाई लगभग सात सौ पचास किलोमीटर है। कोसी नदी अपने मार्ग परिवर्तन एवं भयंकर बाढ़ के लिए कुख्यात है। यह प्रतिवर्ष बिहार में जनधन की अपार क्षति पहुंचाती है, इसीलिए इसे बिहार का शोक कहा जाता है। अगली नदी है दोस्तों दामोदर नदी। इस नदी का उद्गम छोटा नागपुर के पठार में स्थित पलामू पहाड़ी से हुआ है। यह झारखंड से बहते हुए पश्चिम बंगाल में प्रवेश करती है तथा हुगली नदी में मिल जाती है और दामोदर नदी द्वारा पश्चिम बंगाल में बाढ़ से भारी तबाही लाती है, इसलिए इसे पश्चिम बंगाल का शोक कहा जाता है। दोस्तों बिहार का शोक कहा जाता है कोसी नदी को और पश्चिम बंगाल का शोक कहा जाता है दामोदर नदी को। दोस्तों अमेरिका की टेनेसी नदी घाटी परियोजना पर आधारित है। इस नदी पर दामोदर घाटी परियोजना दामोदर घाटी परियोजना संचालित है, जो कि अमेरिका की टेनेसी नदी घाटी परियोजना पर आधारित है। इसके बाद आगे चलते हैं, अगली नदी है बेतवा नदी। बेतवा नदी का उद्गम मध्य प्रदेश से होता है और यह रायसेन जिले में स्थित है, स्थित कुमार गांव के निकट विंध्याचल पर्वत से निकलती है। दोस्तों बेतवा नदी की लंबाई 475 किलोमीटर है और यह उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले में यमुना नदी में मिल जाती है। इस नदी पर माता टीला एवं राजघाट बांध निर्मित है, यानी कि बना हुआ है। अगली नदी है दोस्तों सोन नदी। सोन नदी का उद्गम मध्य प्रदेश में स्थित अमरकंटक की पहाड़ियों से हुआ है और दोस्तों यह मध्य प्रदेश के रीवा एवं सीधी जिले से बहती हुई उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है। पटना के समीप गंगा नदी में मिल जाती है। सोन नदी की लंबाई लगभग 775 किलोमीटर है और इस नदी पर ही बाण सागर परियोजना एवं रिहंद परियोजना संचालित हैं।
दोस्तों इसमें दो परियोजना है, एक तो बाण बाण सागर परियोजना और एक दूसरी है हिंद सागर परियोजना, सॉरी हिंद परियोजना संचालित है। अगली नदी है दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम तिब्बत स्थित मानसरोवर झील से हुआ है। इस नदी का उद्गम स्थल समुद्र तल से 5150 फुट की ऊंचाई, सॉरी दोस्तों यह मीटर में मापा जाता है, मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में सांगपो नाम से जानी जाती है। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में सांगपो नदी से जानी जाती है तथा भारत में अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करने के बाद यह दियांग कहलाती है। यह दोस्तों कहाँ पर अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करने के बाद यह क्या कहलाती है? दियांग कहलाती है। और दोस्तों असम में इसे ब्रह्मपुत्र नाम से जाना जाता है तथा बांग्लादेश में इसे यमुना कहा जाता है। और गंगा एवं ब्रह्मपुत्र के संगम के बाद दोनों सम्मिलित धारा को मेघना के नाम से जाना जाता है, यानी कि मेघना कहा जाता है। ब्रह्मपुत्र नदी की कुल लंबाई 2900 किलोमीटर है तथा भारत में यह 916 किलोमीटर लंबी है और इस नदी पर असम राज्य में विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप मजू मंजूली द्वीप स्थित है। इसके बाद आगे चलते हैं, अगली नदी की बात करते हैं। अगली नदी है दोस्तों नर्मदा नदी। दोस्तों यह नदी मध्य प्रदेश की प्रमुख नदी है और यह मध्य प्रदेश के विंध्याचल पर्वत में स्थित अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। यह अपने उद्गम स्थान से पश्चिमी की ओर 1312 किलोमीटर की दूरी तय करती हुई गुजरात के भचाऊ के निकट खंबात की खाड़ी में मिल जाती है। नर्मदा नदी पर डेल्टा का निर्माण नहीं होता। दोस्तों यह एनचुरी का निर्माण करती है। इस इस नदी पर इंदिरा इस नदी पर इंदिरा सागर परियोजना, ओम सागर परि ओमकार ओमकारेश्वर परियोजना एवं सरदार सरोवर परियोजना कार्यरत हैं। दोस्तों इस पे तीन है, पहली है इंदिरा सागर, दूसरी है ओमकारेश्वर परियोजना और तीसरी है सरदार सरोवर परियोजना। इसके बाद अगली बात करते हैं ताप्ती नदी। इस नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्ताई नगर के पास से हुआ है। ताप्ती नदी पश्चिम की ओर नर्मदा के समांतर बहती हुई है, जो कि गुजरात में सूरत के निकट खंबात की खाड़ी में मिल जाती है। इस नदी की लंबाई सात सात सौ चौबीस किलोमीटर है। इसके बाद अगली नदी है दोस्तों महानदी।
महानदी का उद्गम दोस्तों छत्तीसगढ़ राज्य के रायपुर जिले में स्थित सेहम्बा पहाड़ी से होता है। यह नदी छत्तीसगढ़ एवं उड़ीसा राज्य में आठ सौ सत्तावन किलोमीटर की दूरी तय करती है और यह बंगाल की खाड़ी में गिरती है। इस नदी पर उड़ीसा राज्य में प्रसिद्ध हीराकुंड बांध बना हुआ है। दोस्तों यह बहुत ही प्रमुख ज़्यादा परीक्षा पूछा जाता है। महानदी पर प्रसिद्ध हीराकुंड बांध बना हुआ है। इसके बाद अगली है, अगली बात कर, अगली नदी है गोमती गोदावरी नदी। इस नदी का उद्गम महाराष्ट्र के नासिक जिले से होता है। गोदावरी नदी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। इसकी लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है और अपने विशाल आकार के कारण इस नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है। ए, और दोस्तों यह एवं व्रत गंगा के नाम से भी जानी जाती है, दक्षिण की गंगा के नाम से भी जानी जाती है और व्रत गंगा नदी के नाम से भी जानी जाती है। यह महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश एवं तेलंगाना के पहाड़ों को पार करती हुई बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इसके बाद अगली नदी है कृष्णा नदी। कृष्णा नदी महाराष्ट्र के महाबलेश्वर निकट एक झरने से निकलती है। यह महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में बहती हुई विजयवाड़ा के निकट विभिन्न शाखाओं में बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। यानी कि दोस्तों यह बंगाल की खाड़ी मिलने के समय बहुत ही ज़्यादा अलग अलग हो जाती है, यानी कि छोटी छोटी नदियों में बट जाती है। दोस्तों इस नदी की लंबाई 1400 किलोमीटर है। कृष्णा नदी पर ही नागार्जुन सागर परियोजना तथा श्री सैलम परियोजना कार्यरत हैं। दोस्तों इसमें दो हैं, पहली है नागार्जुन सागर परियोजना और दूसरी है श्री सैलम परियोजना जो कि कार्यरत है। इसके बाद आगे बात करते हैं, अगली नदी है कावेरी नदी। कावेरी नदी का उद्गम कर्नाटक राज्य के कुर्ग जिले में स्थित ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से हुआ है। कावेरी नदी में प्रसिद्ध शिव समुद्रम जलप्रपात स्थित है। यह नदी 800 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। दोस्तों यानी कि कावेरी नदी की लंबाई 800 किलोमीटर है और यह इस नदी पर इस नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात स्थित है। इसके बाद अगली नदी है क्षिप्रा नदी। दोस्तों क्षिप्रा नदी क्षिप्रा नदी मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में स्थित काकरी बा, बागडी पहाड़ी से निकलती है। इस नदी के किनारे उज्जैन का विश्व प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर स्थित है, जहां पर प्रत्येक वर्ष में कुंभ का मेला लगता है। इसके बाद अगली नदी है माही नदी। इस नदी का उद्गम अरावली पर्वत श्रृंखलाओं से होता है तथा यह गुजरात के खंबात की खाड़ी में गिरती है। और दोस्तों यह नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है। यह दोस्तों याद रखने की बात है, माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है। इसके बाद दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपका वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद ना आया हो तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं और मुझे इसका सॉल्यूशन भी बताएं कि मैं और इसमें क्या सुधार कर सकता हूँ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक ऐसे वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बाय।